नमस्कार साथियों, Suryanagari Unique Law Classes के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर उर्मिला राठी आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। और कैसे चल रही है आप सबकी तैयारियाँ? बढ़िया। कौन कौन सा स्टेट वैकेंसी लेके आ रहे हैं? अरे सारे स्टेट ले आएँगे। आपका कोर्स कितना पूरा है, याद कितना है? मुझे तो आज तक ये समझ नहीं आया, जब देखो वैकेंसी कब आ रही वैकेंसी। अरे पहले मुझे ये तो बता दो, बी एन एस एस रट ली, बी एस ए याद हो गई आपको? भारतीय न्यायिक संहिता बी एन एस याद हो गई? याद ही नहीं है किसमें कितने चैप्टर है, किसमें कितने सेक्शन, बस इनको वैकेंसी चाहिए। अरे वैकेंसी कई वैकेंसी आई आपकी जिंदगी में, कहीं आके चली गई, क्या पढ़ाई कर पाए? नहीं ना। आप ये सोचो जब तक आपका कोर्स नहीं हो वैकेंसी नहीं आनी चाहिए। इसलिए अगले तीन महीने में रटो, छह महीने में लिख लो पूरा का पूरा सिलेबस, दिन के अट्ठारह घंटे सिर्फ पढ़ाई और आप, आप और पढ़ाई। एक बार जज बन जाओ फिर जीवन में नहीं पढ़ना पड़ेगा। अब इन दिनों जो बच्चे जज बन गए ना, उनका फोन आता रहे मैडम मुझे पढ़ाई करनी है, मैं भूल जाऊँगी सब। मैंने कहा है ऐसे भूल जाते हैं क्या? दो टू थाउजेंड सेवन से टू थाउजेंड टेन तक, मतलब नहीं टू थाउजेंड, मतलब सेवन से लेके पंद्रह तक ना जिंदगी में बहुत सारे काम, जैसे हम भी काम करते हैं, क्योंकि मैं इंडिया की वो लड़की हूँ, पढ़ा और कमाओ कमाओ और पढ़ो। मेरे पिताजी के पास पैसे नहीं थे, खुद को ही कमाना होता था, तो मैं डांस क्लास भी चलाती थी, मैं कोरियोग्राफर भी हुआ करती थी, मैं एंकरिंग भी करती थी। मेरे पास एक पार्लर था, सिर्फ महिलाओं के लिए चलाती थी, अपने घर में था। मुझे आईब्रो बनाना आता था, आज भी आता है। मैं क्या भूल गई क्या आईब्रो बनाना? क्यों भूल जाऊँगी मैं? मुझे पच्चीस प्रकार की साड़ी पहना नहीं आती, भली मैं ना पहनूँ तो क्या हुआ। तो वो भूल थोड़ी जाते हैं, एक बार जीवन में कुछ चीज़ें सीखते तो भूल जाते हैं क्या? मुझे तो नहीं लगता। तो जो बच्चे कहते मैडम हमें पढ़ना, हम क्या करें, हम भूल भूल गए तो, अरे मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं, अब देख के करना। लेकिन हाँ, फिर भी उस दो सौ बाईस सीट में अगर अपनी पहचान बनानी है या हरियाणा जुडिशरी की ट्रेनिंग में अपनी पहचान बनानी है, तो जब तक आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट नहीं हो जाए आप ये तीन लॉ को याद कर लो, ताकि जब वहाँ से आपसे पूछे जाए तो आप एक अच्छा रिप्लाई करो, तो एक भीड़ में भी आपका नाम हो सके। तो पढ़ो, पढ़ना मना नहीं है। तो जो भी सेलेक्टेड है वो तीनों क्रिमिनल लॉ आज ही खरीदे और उनको रटना और पढ़ना शुरू करें, ताकि ट्रेनिंग में जब भी क्वेश्चन पूछे हर सवाल का जवाब आप दे सको और उस भीड़ में एक नाम पहचान हो, यार इस बच्चे को सब आता है, ये डिजर्व था कैंडिडेट। और जो जवाब नहीं देगा फिर मुझे नहीं पता, उनके लिए कुछ भी बोला जा सकता है। चलिए इसी कड़ी में स्टार्ट करते हैं हम लोग। हमारा नया बैच शुरू हो रहा है फाउंडेशन के, आप ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे आप हायर जुडिशरी के लिए कर सकते हैं, लोअर जुडिशरी के लिए। तो इसी के साथ लेके मैं लिमिटेशन एक्ट, बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे जैसे ipc आपको, सॉरी बी एन एस आपको सब जगह मिलेगी लेकिन बिहार में नहीं मिलेगी। ठीक वैसे आपको बी एन एस एस इंडिया के सारे एग्जाम में मिलेगी, बी एस ए मिलेगी, सी पी सी मिलेगी, टी पी नहीं मिलेगा, हरियाणा में नहीं है, पंजाब में नहीं है, ठीक है, पहले दिल्ली में नहीं था, बैड हो गया, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट आपको सब जगह मिलेगा। तो कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो सब जगह नहीं होते, तो ठीक वैसे लिमिटेशन भी ऐसा है जो हर जगह नहीं आता है, मगर बाकी जगह आता है। लिमिटेशन मिनिमम जो क्वेश्चन होता है नंबर ऑफ क्वेश्चन थ्री आते हैं इसके, कभी कभी फोर भी आ जाता है, जैसे एम पी ADJ के अंदर लिमिटेशन के क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन आते हैं। तो लिमिटेशन बहुत छोटा एक्ट है, सिर्फ बत्तीस सेक्शन के साथ खत्म होता है, लेकिन इसकी जो शेड्यूल है ना वो वन थर्टी सेवन है। तो ऐसा देखा जाए तो मेजर एक्ट की तरह काम करता है। तो मैं तो हमेशा कहती हूँ मेजर एक्ट मेरे लिए नौ मेजर एक्ट होते हैं, जिनको नौ मेजर एक्ट रटते हुए ना वो इंडिया का हर एग्जाम दे सकता है। कौन कौन सा? CPC, contract, TP, constitution, limitation, SRA, BNSS, BSA और हमारा बीएनएस, ये नौ सब्जेक्ट रट लो।
जब भी आपको कुछ करना तो इन नौ सब्जेक्ट को रट के रख लो सबसे पहले। जब भी आपके पूरे हो जाए तो समझ लो आप जुडिशरी के लिए काबिल है, चाहे आप लोअर जुडिशरी हो चाहे आप हायर जुडिशरी हो। ठीक है, आइए चलते हैं लिमिटेशन एक्ट के बाद। सबसे रहता है लिमिटेशन एक्ट 1963 का है। एक्ट नंबर याद करना सबसे ईजी है। थ्री को आगे ले आओ, सिक्स को पीछे कर लो, थर्टी सिक्स या गया एक्ट नंबर हो गया। कई बच्चे जो नए नए पढ़ रहे हैं उनको लगता है एक्ट नंबर क्या होता है मैडम। बिल्कुल सही, आप कॉलेज जाते हो, आपका नाम क्या है, आपका नाम उर्मिला राठी है, लेकिन आपके वहां पे अटेंडेंस नंबर दिए होते होते ना कि भाई उर्मिला राठी का अटेंडेंस नंबर ट्वेंटी थ्री है। ठीक वैसे ही हर साल बहुत सारे कानून बनते हैं, तो हर कानून का अटेंडेंस नंबर मिलता है, भैया तो किस नंबर पे बना, तो किस नंबर पे आया। तो ये जो है ये नाइनटीन सिक्सटी थ्री जो है थर्टी सिक्स नंबर पे आया, इसे कहते हैं एक्ट नंबर। टोटल चैप्टर इसके अंदर फाइव है, टोटल सेक्शन थर्टी टू, एक शेड्यूल दी गई है इसके अंदर। फिर आता है इसका कमेंसमेंट कब हुआ था, इसका कमेंसमेंट हुआ था फर्स्ट जनवरी, एक जनवरी सबको याद है कि नाइनटीन सिक्सटी फोर। सिग्नेचर कब हुए इससे इस पे ऊपर, पांच अक्टूबर नाइनटीन सिक्सटी थ्री। ये डेट भी याद करनी है। हाँ, अब आने वाले एग्जामों में कुछ भी पूछ सकते हैं, तो इसकी सिग्नेचर डेट, सिग्नेचर कौन करता है, जो एक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के होते हैं यानी जो पूरे इंडिया में अप्लाई होते हैं उन पर प्रेसिडेंट करता है, और जो लोकल एरिया के लिए लोकल एक्ट होते हैं उन पर सिग्नेचर कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट करती है। ओके, देन आता है आपके पास इसका एक्सटेंड होल ऑफ इंडिया में कब हुआ, ये तो नाइनटीन सिक्सटी थ्री में बना, तो उस समय जम्मू कश्मीर पे अप्लाई नहीं होता था। फिर हमारा आर्टिकल थ्री सेवेंटी हटा, तो डेट क्या थी, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर टू थाउजेंड नाइनटीन। अब ये जम्मू कश्मीर में भी लागू होता है, इसलिए इसको बोलते हैं होल ऑफ इंडिया। तब पुराने जब कोई भी गाइड सॉल्व करोगे तो वहां लिखा आएगा एक्सेप्ट जे के, तो पब्लिशर की गलती नहीं है, क्योंकि पहले जे के में होता ही नहीं था। तो नाउ ये अंडरस्टूड कर ले कि जहां पर भी ऐसा लिखा है ऑटोमेटिक उसके आंसर आपको चेंज करना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते चैप्टर वन प्रीलिम। आपको भी कानून पढ़ोगे ना, सबका चैप्टर वन प्रीलिमिनरी है, इसका मतलब इंट्रोडक्शन। देखिए आपने सीपीसी पढ़ना तो सीपीसी में एक प्लेंटिफ आता है, एक डिफेंडेंट आता है, एप्लीकेशन आती है, पिटीशन आती है, ठीक है, बॉन्ड भरवाते हैं, लेकिन सीपीसी की डेफिनेशन क्लोज इनके बारे में कुछ नहीं लिखा हुआ है। तो जब आप कॉलेज में पढ़ाई करते हैं, आपके जिस ईयर में लिमिटेशन एक्ट आपके कोर्स में होता है, नहीं सॉरी सीपीसी, जिस ईयर में सीपीसी आपके कोर्स में होती है उसकी पांच यूनिट देखना हमेशा लिमिटेशन होती है। इसका मतलब सीपीसी को पूरा करता है लिमिटेशन एक्ट। ठीक है, तो plaintiff, defendant, applicant, application, petition, ये सारी डेफिनेशन कहाँ दी गई, लिमिटेशन एक्ट में दी गई है। तो ये सीपीसी के पैरेलल चलती है। तो चैप्टर वन कहता है मैं हूँ प्रीलिमिनरी, वन टू का टू, यहाँ पे आपको सारी चीजें मिलेगी। चैप्टर टू कहता है कि ये लिमिटेशन एक्ट किसके लिए आया, भाई क्यों आया। तो देखिए हमारे पास दो तरह की लिमिटेशन होती है, एक सिविल केसेस के लिए, एक क्रिमिनल केसेस के लिए। सिविल केसेस के लिए सीपीसी में कहीं है नहीं, तो सीपीसी के लिए बन गया लिमिटेशन एक्ट नाइनटीन सिक्सटी थ्री। तो क्रिमिनल मैटर का लिमिटेशन ही होता है कि होता है, तो वो कहां पर है, वो आपके बीएनएसएस में है। कहां पर है, बीएनएसएस में। और बीएनएसएस में कहां दिया गया, चैप्टर नंबर थर्टी एट देखिएगा।
तो बीएनएस का जो चैप्टर नंबर 38 है वो आपको आपका लिमिटेशन पीरियड बताता है, वो क्रिमिनल मैटर्स के लिए। लेकिन जो अपील है, जो रिवीजन है, चाहे वो क्रिमिनल की हो चाहे सिविल की हो, उन लोगों के लिए डेज दोनों के लिए कॉमन यही है, ठीक है। देन आता है आपके पास chapter number 2, limitation of suits appeal and application, इसके लिए मैं आया हूँ, जो बात करता है 3 टू 11। चैप्टर नंबर 3 कहता है कि मैं हूँ कम्यूटेशन, मैं काउंटिंग करूंगा भैया तेरा लिमिटेशन पीरियड कब से स्टार्ट होता है। जैसे मान लीजिए मैं पूछती हूँ आप कितने साल के हो, तो एग्जाम्पल आप 2000 में आपका जन्म हुआ तो आप क्या काउंट करोगे, 2001 से काउंट करोगे, करोगे ना 2001 से। और कुछ हमारे, अ, सुबी जैसे लोग भी होते हैं, वो क्या करते हैं 2000 को भी काउंट नहीं करते और 2024 को भी नहीं करते, एक साल अपने आप को कम बताते हैं। तो कुछ मेरे जैसे भी होते हैं, दोनों बताते हैं भैया मैं बड़ी हूँ। जैसे मैं धनुष दिन भर कहता है मैया देखो मैं बड़ा हो गया हूँ, मैया देखो मैं आपके वो ना जैसे पलंग पे चढ़ेगा कुर्सी पे, देखो मैया मैं आपसे बड़ा हूँ। उसको कुछ काम करने होते हैं तो हम कहते हैं तुम बच्चे हो, तो बताते मैं बड़ा हो गया। और जब उसे कुछ काम करवाने तो बेटा तुम करो, तुम बड़े हो, नहीं मैं छोटा हूँ मैं नहीं करूंगा। तो वैसे ही लिमिटेशन बताता है कि कब आपका वो दिन काउंट होगा जिस दिन कॉज ऑफ एक्शन रेज हुआ, किस दिन आपको छोड़ना पड़ेगा। तो ये सारी बात आती है कम्यूटेशन में। ये आता है 12 से लेके 24, याद हो गया बारह दूना चौबीस, कभी भूलोगे ही नहीं। 12 से 24 ही मेन क्वेश्चन आता है और कंफ्यूज हो ही जाते हैं, ठीक है। देन आता है चैप्टर 4, ये तो बढ़िया है, फ्री में जमीन आपकी कैसे करें, तो कहता है acquisition of possession, acquisition of ownership by possession, possession ले लो ओनरशिप आपकी, क्योंकि हमारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम कहता है जिसके पास पोजीशन वही उसका मालिक, ये भी यही कहता है। क्या कहता है, तीन चीजें हैं आपके पास, 20 इयर्स, 30 इयर्स, 12 इयर्स। ये क्या है भाई तीन, ये तीन लॉजिक है। 20 इयर्स कहता है ईजमेंट राइट, जब आप 20 साल तक ईजमेंट राइट को यूज कर लेते हो पीसफुली तो जमीन आपकी हो जाती है, वो, वो ईजमेंट राइट आपका हो जाता है। 30 इयर्स सरकारी जमीन को आप 30 साल तक ले लो बिना कोई पैसे पे किए, वो आपकी हो जाती है। और 12 इयर्स आप मेरी जमीन पर 12 साल तक रह जाते हो और मैं आपको 12 साल में कभी हटाती भी नहीं हूँ, क्योंकि मैं तो अमेरिका रहती हूँ, मुझे क्या पता है कौन रह रहा है। तो 12 साल से आप मेरी जमीन पर रह रहे हो, 13 साल आपकी हो जाएगी। That is called adverse possession. तो एक होता है एडवर्स पोजीशन, ठीक है, जो 12 साल का होता है, एक होता है ईजमेंट राइट जो पच्च-, 20 साल का होता है, और एक होता है सरकार के अगेंस्ट राइट जो होता है 30 साल का। तो बस पीसफुली किसी की जमीन किसी चीजों पे यूज कर लो, वो आपकी हो जाएगी फ्री में, बिल्कुल ठीक है। तो ये बात करता है सेक्शन 25 से 27, और फिर मिसलेनियस खत्म, कुछ बचा ही नहीं, 28 से 32। आप जब भी कोई कानून पढ़ो ना और प्री ओरिएंटेड एग्जाम निकालना है तो चैप्टर 1 और लास्ट चैप्टर रट्टा हुआ होना चाहिए, क्योंकि प्री के सवाल वहीं से आते हैं, या तो एक्सेप्शन से आते हैं, नहीं तो लिमिटेशन एक्ट कहता है कि मैं आपकी राइट को रोकता हूं, मैं आपकी रेमेडी को रोकता हूं, राइट को नहीं। क्या कहता है लिमिटेशन एक्ट? कहता है कि मैं आपकी रेमेडी को रोकता हूं, राइट को नहीं। व्हाट इज द मीनिंग कि भाई लिमिटेशन एक्ट जो है आपके अधिकारों को नहीं रोकता, आपके उपचारों को रोकता है। इसका क्या मतलब है? जैसे मान लीजिए मैं वैशाली से 3 लाख रुपए मांगती हूँ, ठीक है, मुझे वैशाली पर केस करना है, तो मेरे उसके बीच को कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, तो कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू जब मैं उसके ऊपर सूट इंस्टीट्यूट करना है तो रिकवरी के लिए 3 साल के अंदर करना पड़ेगा। 3 साल में मैं कर ही नहीं पाई, मैं इतनी बिजी हो गई, मुझे मैं इतनी बिजी हो जाती हूँ कि जो पीएचडी लोग 22 महीने में खत्म कर देते हैं वो मेरे 8 साल लग गए।
टाइम ही नहीं मिला, लोग कहते आठ साल कैसे निकल गए। अरे भैया इन दिनों तो सुबह से रात कब होती पता ही नहीं चलता, सुबह उठती हूँ और उसी मुझे तो रात ही दिखती, अभी देखो घड़ी में दस बज गए, मुझे पता ही नहीं चला सुबह से दस बज गए इतने जल्दी। ठीक है, तो एज ए लिमिटेशन पीरियड निकलता है हमारा। इक्विटी कहती है कानून उसी की मदद करता है जो जागरूक है, हम में से बहुत सारे लोग सोए हुए रहते हैं। तीन साल पूरे, कोर्ट ने कहा सॉरी अब आप मेरे पास नहीं आ सकते, आपका लिमिटेशन पीरियड खत्म, यानी अब आपकी रेमेडी नहीं है। बट क्या वो तीन साल खत्म हो जाने से मैं वैशाली से पैसा मांगना बंद कर दूंगी? नहीं, क्योंकि वो पैसा तो मेरा है, मेरा राइट तो मुझे मिलेगा। तो लिमिटेशन एक्ट कहता है कि मैं आपकी रेमेडी को रोकता हूँ, राइट को नहीं, मैं आपको उपचार को रोकता हूँ, अधिकार को नहीं। बट इसका एक एक्सेप्शन है, लिमिटेशन एक्ट का एक्सेप्शन है, और वो है एक्सेप्शन नंबर 27। राइट भी जाएगा, रेमेडी भी। बताया था ना मैंने, आप मेरी जमीन पर बारह साल से बैठे हो, मुझे तो आपको निकालना पड़ेगा, नहीं निकाला तो तेरह साल अब मैं आपको नहीं निकाल सकती, मेरा राइट भी गई, मेरी रेमेडी भी, अब मैं वो घर नहीं ले सकती। बीस साल आप इस ईजमेंट राइट यूज कर रहे हो, अगर मैंने उस पहले आपको ब्रीच नहीं किया तो उसके बाद राइट भी गई, रेमेडी भी गई। ठीक है, तो लिखो लिमिटेशन एक्ट का एक्सेप्शन है सेक्शन 27 जो कहता है राइट और क्या बोलते हैं रेमेडी दोनों जाता है। ठीक है, अब आता आपके पास आगे चलते हैं तो लिमिटेशन एक्ट का सेक्शन, ठीक वैसे हमारा टीपी एक्ट है, टीपी एक्ट का भी एक एक्सेप्शन है। जनरली पूरा ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी कहता है ट्रांसफर बाय पार्टीज होता है, बट उसका भी एक्सेप्शन है, और वो एक्सेप्शन है सेक्शन हंड्रेड चार्ज। ठीक वैसे हमारे B N S S, B N S है हमारा भारतीय न्याय संहिता, वो भी कहता है भैया ऑफेंस करेगा सजा दूंगी, पर उसका भी एक्सेप्शन है। यानी आपको जीवन में एक्सेप्शन मिलेगा, इवन आपकी खुद की जिंदगी में बहुत सारे एक्सेप्शन आपको मिलेंगे। ठीक है, तो ये हमारा पांच चैप्टर है। फिर आगे चलते हैं, इसके एक शेड्यूल है, सारा खेल शेड्यूल से है। जब एग्जाम में आपके क्वेश्चन आते हैं तीन, तो समझ लो एक शेड्यूल से, लेकिन अब जमाना बदल गया, पहले शेड्यूल से एक आता था, बाकी सारे सवाल सेक्शन से आते थे। अब सेक्शन से तो आता है एक क्वेश्चन और बाकी सब आता है शेड्यूल से। तो शेड्यूल को शॉर्टकट याद करना पड़ता है, क्योंकि ऐसे तो एक एक एंट्री कैसे याद करोगे, दिमाग खराब हो जाएगा। तो उसमें एक शॉर्टकट होता है, एक दिमाग लगाने का खेल होता है कि कैसे हमारा कॉज ऑफ एक्शन किस दिन से रेज होगा, वो हमें कैसे याद करना है, क्योंकि शेड्यूल में तीन कॉलम बने हुए हैं। पहला है नंबरिंग, उस नंबरिंग के तीन नाम है, कोई इसको आइटम नंबर बोलेगा, कोई इसको आर्टिकल नंबर बोलेगा, ठीक है, और कोई उसको जो आइटम नंबर या आर्टिकल नंबर और या फिर कोई सब्जेक्ट नंबर बोलेगा, इसलिए कभी कंफ्यूज मत होना। तीनों में से आपके ये। अब वो तीन भागों में डिवाइड है, एक सूट के लिए है, एक आपके एप्लीकेशन के लिए है, एक आपके अपील के लिए। एग्जाम में पूछते हैं what is entry number 137 किससे रिलेटेड है, एप्लीकेशन से। एंट्री नंबर 117 किससे रिलेटेड है, अपील से। एंट्री नंबर 1 किससे रिलेटेड है, सूट से। ऐसे पूछ लेते हैं। ठीक है, तो चलते हैं हम आगे। तो सबसे पहले आता है सूट। सूट का एंट्री आर्टिकल 1 से 113 है, फिर अपील आता है 114 से 117। अब अपील पे माथा पकड़ के बैठो आप, क्यों? इसके अंदर अपील के जो प्रोविजन है ना, वो crpc 1898 के लिखे हुए। तब हम जब पढ़ाते हैं क्लास में तो हमने उसको कन्वर्ट करके crpc में कन्वर्ट करके crpc के सेक्शन लिखे। अब तीसरा, मतलब आज भी हमारे कानून वही चल रहे हैं और तीसरी बार हमारी crpc चेंज हो गई, बीएनएसएस हो गया। जबकि वहां पे लिखा होता है आप डीम्ड करो, पता नहीं डायरेक्ट वाले क्यों नहीं चेंज करते, वो कहते हैं हमें क्या पड़ी, क्योंकि जब गजट नोटिफिकेशन में चेंज नहीं हो रहा तो वो क्यों चेंज करेंगे, गलती हो गई तो बच्चे फिर कल को उनको क्लेम कर देंगे, तो इसमें बहुत करेक्शन हो गया। और तीसरा था एप्लीकेशन 118 से 137, ठीक है। अब जब इसके एंट्री नंबर देखेंगे तो आप देखेंगे कि उसके अंदर चैप्टर्स डिवाइड किए गए हैं। जो पहला चैप्टर है आपका, जो पहला चैप्टर वो अकाउंट से रिलेटेड है, दूसरा आप देखेंगे कॉन्ट्रैक्ट है, तीसरा आपकी डिक्लेरेशन है, चौथा आपके डिक्री इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, पांचवा आपका इमूवेबल प्रॉपर्टी, छठा आपका मूवेबल प्रॉपर्टी, सातवां आपका ट्रस्ट है, आठवां आपका टॉट नहीं, सातवां आपका टॉट है, आठवां आपका ट्रस्ट है, नौवां आपका मिसलेनियस है, दसवां जिसका कोई नहीं उसका 3 साल है। ठीक वैसे एप्लीकेशन को भी उन्होंने दो भागों में डिवाइड किया है। पहला एप्लीकेशन जो आता है उसके अंदर सब आ जाएगा, रिवीजन, रिव्यू, डिक्री का एग्जीक्यूशन। एक शॉर्टकट बताती हूँ मैं आपको। रिवीजन, रिवीजन चाहे किसी की भी हो, चाहे वो सिविल की रिवीजन हो, चाहे वो क्रिमिनल की, चाहे बीएनएसएस में रिवीजन करनी हो, चाहे सीपीसी में, गांठ बांध लो, रिवीजन ऑलवेज 90 डेज, 90 दिन में होगी। ये इजी हो गया अपने लिए। रिवीजन, रिवीजन का टाइम हमेशा 90 दिन के अंदर आपको रिवीजन करना होगा, गांठ बांध लो इसको। ठीक वैसे एक अबेटमेंट होता है, अबेटमेंट एक शब्द होता है, व्हाट इज अबेटमेंट? देखो जब कभी भी आप कोर्ट में सूट इंस्टीट्यूट करते हो तो या तो वो रिजेक्ट होता है, या वो डिसमिस होता है, या वो डिस्पोजल होता है। क्या कहा, या तो नामंजूर होता है, या खारिज होता है, या उसका निपटारा होता है। तो ये उपशमन क्या होता है, ये अबेटमेंट क्या होता है? तो बोला ये अबेटमेंट जो उपशमन है, यानी किसी पर्सन की डेथ हो जाती है, यानी प्लेंटिफ की डेथ हो जाती है, तो प्लेंटिफ की डेथ होने पर सूट खत्म हो जाता है, दैट इज कॉल्ड अबेटमेंट। और ये एग्जाम में बहुत बार आता है कि जब कभी भी किसी सूट का अबेटमेंट हो जाता है तो कितने साल के अंदर कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा सूट का जब अबेटमेंट हो जाता है तो हम कर सकते हैं पूरे एप्लीकेशन सेट असाइड कितने दिन में, 60 डेज में कर सकते हैं। तो ये अबेटमेंट क्यों आया? ऑर्डर नंबर 22, याद करो ऑर्डर नंबर 22। ऑर्डर नंबर 22 रूल 9 कहता है कि जब कभी भी किसी भी सूट का अबेटमेंट होता है तो उसको सेट असाइड करना पड़ेगा। तो सेट असाइड के लिए क्या करनी पड़ेगी, एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी 60 डेज में। कितने दिन में लगानी पड़ेगी, 60 डेज में। ये वो 60 डेज है, तो वेरी इंपॉर्टेंट। ये दो तो सवाल मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा इस शेड्यूल को याद करना है, इजी वे में रटना है, कैसे कर सकते हो सारे के लिए, तो अधिक जानकारी का आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे फाउंडेशन पे ज्वाइन कर सकते हैं। लिमिटेशन एक्ट जो है पर्टिकुलर सब्जेक्ट भी आप ले सकते हैं, सब्जेक्ट वाइज फीस भी चलती वो भी ले सकते हैं। बाकायदा आपको रिकॉर्डिंग क्लासेस भी मिलेगी, अगर किसी दिन छूट गए तो आप टेंशन ना करें, आपको रिकॉर्डिंग क्लासेस भी मिल जाएगी। इंडिया के सारे स्टेट की कोचिंग हम लोग कराते हैं, चाहे लोअर जुडिशियल हो चाहे हायर जुडिशियल हो। साथ ही साथ जब जब जिस जिस स्टेट की वैकेंसी आती है उनकी टेस्ट सीरीज भी हमारे पास अवेलेबल होती है। तो क्लासेस की जानकारी के लिए आप मुझे कॉल मैसेज कर सकते हैं। हमारी क्लासेस बिल्कुल ऑनलाइन है और बिल्कुल टू वे कम्युनिकेशन। अभी भी बीच बीच में नाम ले रही थी सुभी, वैशाली, ये बिल्कुल लाइव क्लास की रिकॉर्डिंग है, अलग से नहीं है, ठीक है। तो टू वे कम्युनिकेशन हमारी क्लास में, बच्चे हम लोग कम रखते हैं, रिजल्ट थोड़ा ज़्यादा देना कोशिश करते हैं।
आप आराम से जब क्लास में ले बैठोगे तो आपको खुद ही पता चलेगा, आपसे बात बात होती है, सब पता नहीं चलेगा आप घर में बैठे हैं, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, टू वे कम्युनिकेशन है, डेमो ले सकते हैं, बिल्कुल हज़ार वीडियो बने हुए मेरे यूट्यूब पे, बिल्कुल फ्री डेमो है। लेकिन अगर क्लास में बैठ के आप देखना चाहते हैं, तीन दिन की क्लास लेना चाहते हैं, तो आपको एक रजिस्ट्रेशन फीस सबमिट करनी पड़ेगी जो रिफंडेबल नहीं होती है, और फिर आप तीन दिन की क्लास बैठ के देख सकते हैं और आफ्टर दिन आप अपनी फीस सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा क्लास की कोई क्वेरी है तो आप मुझे कॉल मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।